नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा बहुत ही स्टाइलिश, बहुत ही सिंपल V neck design, जो कि बहुत आसानी से बन भी जाता है और बनने के बाद बहुत आकर्षक लगता है। और दोस्तों साथ ही साथ मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ, अगर आप सिलाई का शौक़ रखते हो, घर बैठ के सिलाई सीखना चाहते हो, तो आप हमारा ऑनलाइन स्टिचिंग कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हो। स्क्रीन के ऊपर आपको दो नंबर दिखाई दे रहे होंगे, इन नंबर पर कॉल करके आप पूरे कोर्स की डिटेल्स ले सकते हो। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो और सीख लेते हैं कुछ नया। तो दोस्तों इस V neck design को बनाने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, जो भी आपका सूट है, सूट को आपने इस प्रकार से रखना है जैसे इसको मैंने रखा हुआ है। ये देखिए, ये सूट को फोल्ड करके रखा हुआ है। सबसे पहले जो आपको एक निशान लगाना है वो आपको इधर से लगाना है। इसके गले के ऊपर से जो चौड़ाई रखनी है आपको वो रखनी है साढ़े चार इंच, ठीक है। ये देखिए साढ़े चार इंच चौड़ाई रखनी है और इसकी जो लंबाई रखनी है गले की वो रखनी है आपको आठ इंच, ठीक है। ये बिल्कुल एक सफिशिएंट नाप का गला है। साढ़े चार इंच इसकी चौड़ाई और इसकी जो लंबाई है वो है आठ इंच, ठीक है। ये आठ इंच पे मैंने इस प्रकार से निशान लगा दिया है, ठीक है। अब इसके बाद क्या करना है, यहाँ से आपको जो दूरी रखनी है वो रखनी है डेढ़ इंच, ये डेढ़ इंच की दूरी। अब इस दूरी को आपने मिलाना है ऊपर साढ़े चार इंच वाली दूरी से, इस प्रकार से देखें, स्केल लें एक और इस प्रकार से इसको मिला दें। ये मैंने इसको मिला दिया है और इस निशान को भी सीधा इस प्रकार से कर लेते हैं। ये देखिए, अब ये जो गला है दोस्तों, गले के मैंने इस प्रकार से मार्क करे हैं। अब इसी मार्क को आपने दूसरी तरफ भी करना है। तो दूसरी तरफ करने के लिए आपको क्या करना है, इस सूट को जो भी आप बना रहे हो इसको इस प्रकार से पलट लेना है अंदर की तरफ, ये देखें, और ये बिल्कुल इसके बराबर रखेंगे आर्मोल से आर्मोल मिलाते हुए। और यहाँ पर आपको इस प्रकार से थोड़ी सी थप्पी मारनी है। देखें कैसे, पहले इसको मैं बिल्कुल बराबर कर लेता हूँ और ये जो निशान है आपके उभर कर इस तरफ भी आ जाएंगे, आपको दिख रहे होंगे। ये देखिए, ये जो निशान है इधर भी उभर कर आ गए। इसको थोड़ा डार्क कर लेते हैं, ये देखें, ये इसको मैंने डार्क कर लिया है। अब इसके बाद दोस्तों जो आगे का जो काम है वो क्या है, ये जो निशान मैंने लगाए हैं ना, इस निशान से हल्का हल्का थोड़ा थोड़ा आधा आधा इंच का आप इस प्रकार से डॉट्स लगाएं, ये देखिए हल्के हल्के से। और इन डॉट्स पर आपको करनी है कटिंग। ये मैंने कटिंग कर ली। इसके बाद आपको यहाँ पर एक कट लगाना है इस प्रकार से, ठीक है, और एक कट आपको लगाना है इस तरफ। तो दोस्तों गले की जो कटिंग है आपको डायरेक्ट कपड़े पर ही करनी है, यानी कि सूट पर ही करनी है। ये देखिए जैसे कि मैंने इसमें कर ली है। अब गले की कटिंग हो चुकी है। गले की कटिंग करने के बाद दोस्तों अब आपको उठानी है पट्टियाँ। अब आपको टोटल चार पट्टियाँ लेनी है। देखिए एक, दो, तीन, चार, चारों के चारों जो पट्टियाँ दोस्तों, इनकी जो चौड़ाई आपको लेनी है वो लेनी है आपको, ये देखिए मैं आपको नाप के दिखाता हूँ। चारों की चारों जो पट्टियाँ इनकी चौड़ाई आपको लेनी है ढाई इंच, ठीक है। और इसकी जो लंबाई है, लंबाई आपको लगभग चौदह पंद्रह इंच के करीब आपको लंबाई लेनी है। कुल मिला के चार पट्टी लेनी है, मैं दोबारा रिपीट कर देता हूँ। चौड़ाई रखनी है ढाई इंच और लंबाई आप चौदह या फिर पंद्रह इंच के करीब रख सकते हो। अब इसके बाद आपको क्या करना है, इसके बाद दोस्तों दो पट्टी उठानी है सिर्फ। ये देखिए, एक ये और एक ये, कोई सी भी दो पट्टी उठा लें। अब इन दो पट्टियों के ऊपर आपको चिपकानी है पेपर फोम, सिर्फ दो पट्टी पर ही चिपकानी है। ये देखिए पेपर फोम है, इसको आपने ऐसे कैसे रख लेना है। एक ये रख ली मैंने और इसके ऊपर आपको अच्छी तरह से प्रेस कर लेना। प्रेस से ये पेपर फोम इसके साथ चिपक जाती है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो जो पेपर फोम है उसको मैंने इस पर चिपका लिया है। पेपर फोम को चिपकाने के बाद अभी दोनों ही पट्टियों को रखेंगे साइड में। इसके बाद आप देख सकते हो मेरे पास ये दो पट्टी और ली है मैंने अलग से। ये है रेड कलर की, रेड कलर इसमें मैं कंट्रास्ट यूज़ करूँगा। पट्टी की जो आपको चौड़ाई लेनी है ये लेनी है लगभग आपको डेढ़ इंच चौड़ी और इसकी जो लंबाई आपको इस पट्टी के बराबर ही रखनी है। आप देख सकते हो बिल्कुल इसके बराबर है। अब इस पट्टी को जो डेढ़ इंच चौड़ी मैंने पट्टी ली है इसको आपने इस प्रकार से डबल करना है। ये देखें, आप इसमें नाखून से भी प्रेस कर सकते हो इस प्रकार से। ये देखें बिल्कुल बीच में से, सेंटर में से ये इसको नाखून से प्रेस कर लें या फिर आप इसे प्रेस भी कर सकते हो इस तरह से। देखें अब दोस्तों जो इसमें आगे का जो काम है, आगे का जो प्रोसीजर है वो ये है। ये देखिए, ये जो पेपर फोम वाली पट्टी है जो हमने ली है, इसको इसके ऊपर आपने इसको इस प्रकार से रखना है। इसको बिल्कुल इसके पास रख दिया मैंने, आप देख सकते हो। अब आपको जो सिलाई लगानी है इसमें, अब ये डिपेंड आपकी चॉइस पे करता है। आप इसमें जो पाइपिंग रखना चाहते हो कितनी बारीक रखना चाहते हो या फिर चौड़ी रखना चाहते हो। जिस तरह का मैं डिज़ाइन बना रहा हूँ इसमें जो लुक आता है दोस्तों थोड़ी सी चौड़ी पाइपिंग से ही आता है। तो इसके बिल्कुल बीचों बीच आपको सिलाई लगानी है। देखिए मैं आधा इंच के करीब इसके अंदर जो है पाइपिंग रखूँगा चौड़ी, ठीक है। ये देखिए इस प्रकार से सिलाई लगाऊंगा और ये सिलाई कैसे लगानी है आइए चलते हैं मशीन पर। तो फ्रेंड्स ये देखिए इस पट्टी को कैसे लगाना है। ये देखिए इसको डबल तो है ही, इसको इसके ऊपर रखना है आपने बिल्कुल सीधा, बिल्कुल बराबर रखते हुए। और ये जो मैंने डॉट्स लगा रखे हैं इसी के ऊपर आपको सिलाई लगानी है। तो दोस्तों ये सिलाई लगाने के बाद अब आपको लेनी है दूसरी वाली पट्टी। इस पट्टी को इसके ऊपर रखना है और ऊपर रखने के बाद अब आपको जो सिलाई लगानी है इस प्रकार से लगानी है ताकि कोई भी कन्फ्यूज़न ना रहे, क्योंकि ये जो सिलाई आपको दिख रही होगी इसी सिलाई के ऊपर आपको इस सिलाई को लगा देना है। ये देखें तो दोस्तों ये सिलाई लगाने के बाद आप देख सकते हो इस प्रकार से जो है आपको ये पाइपिंग नज़र आ रही होगी। हालांकि पाइपिंग इसमें मैंने काफ़ी जो है आधा इंच के करीब मोटी लगाई है। अगर आप बारीक लगाना चाहो तो बारीक पाइपिंग भी लगा सकते हो। तरीका पाइपिंग लगाने का यही होगा। लेकिन दोस्तों ये जो गला मैं बना रहा हूँ इसमें ना जो ये पाइपिंग है ना ये मोटी ही ज़्यादा अच्छी लगती है, इसलिए मैंने मोटी पाइपिंग लगाई है। इस प्रकार से नाखून से आपको इसको प्रेस कर लेना है। जैसे इसको मैंने प्रेस कर लिया है दोनों ही तरफ से। प्रेस करने के बाद दोस्तों इसी प्रकार से आपको जो दूसरा वाला पार्ट है उसको भी बना लेना है। और बनाने के बाद एक सिलाई आप चाहें तो यहाँ पर भी लगा सकते हो, ये देखिए, ताकि नीचे की जो पट्टी है ये जो अलग है फिलहाल इसके साथ आप देख सकते हो, इस सिलाई लगाने के साथ ये इसके साथ अटैच हो जाएगी।
तो फ्रेंड्स आप देखते हो दोनों पट्टियां मैंने इस प्रकार से बना ली हैं। बनाने के बाद अब आपको क्या करना है, अब आपको दोस्तों ये देखिए सूट, ये आप गला देख सकते हो, इसको सीधी तरफ आपने रखना है, ये सीधा वाला हिस्सा है और जो मार्क हमने करे थे वो उल्टी तरफ करे थे। सूट को बिल्कुल सीधा रखना है। सीधा रखने के बाद अब यहाँ पर बिल्कुल सेंटर में आपको एक निशान लगाना है। आप देख सकते हो इसमें मैंने निशान लगा लिया है। टोटल ये जो दूरी थी कितनी थी, ये थी तीन इंच, तो बिल्कुल सेंटर में मैंने यहाँ पर निशान लगाया है। अब आपको क्या करना है, अब आपको उठानी एक पट्टी। अब ये जो पट्टी उठाई है दोस्तों, इस पट्टी को आपने कैसे रखना है, इस चीज़ को थोड़ा सा आपको ध्यान से देखना होगा। इस पट्टी को आपने ऐसे रखना है, ये देखिए ये जो किनारी वाला हिस्सा है या पाइपिंग वाला हिस्सा है, आपको बिल्कुल सेंटर में रखना है इसके पास, ठीक है। ये रख लिया मैंने। ऐसे ही दूसरा वाला हिस्सा उठा लें, इसको आपने ऐसे रख लिया बिल्कुल सेंटर में। अब आपको जो सिलाई लगानी, सिलाई कैसे लगानी है और कितनी दूरी पर लगानी है, इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान से देखें। ये देखिए ये आपका सेंटर है, ठीक है, और आपको ये वाला निशान दिख रहा होगा अंदर से, ठीक है। ये देखिए ये वाला निशान जो दिख रहा है ना, तो कहने का मतलब मेरा ये है कि ये जो निशान है ना, इस निशान पर ही आपकी जो है सिलाई आपको लगानी है। तो सिलाई लगाने के लिए आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर एक निशान लगाना है। ये देखिए ये जो निशान आ रहा है ना, इस निशान पर लगाना है और इस निशान को आपने डार्क कर लेना है। किससे डार्क कर लेना है, आपको इसके ऊपर बिल्कुल सीधा स्केल रखना है इस तरह से। ये देखिए बिल्कुल सीधा, ठीक है, और यहाँ पर चौक से निशान लगा लें। ये मैंने निशान लगा लिया है, ठीक है। इस निशान पर आपको सिलाई लगानी है और इसी प्रकार से ये देखिए इसको इसके सामने रखा मैंने, बिल्कुल सामने, ठीक है। और ये जो निशान है, ठीक है, इस निशान के सामने इस पर हल्का सा डॉट्स लगा दें और स्केल उठाएं और यहाँ पर भी इस प्रकार से आप मार्क कर लें। ये देखिए बिल्कुल सीधा ये मैंने मार्क कर लिया है। मार्क करने के बाद अब जो भी एक्स्ट्रा ये कपड़ा आपको दिख रहा है, इसकी आपको करनी है कटिंग। ये देखिए सिर्फ आधा इंच ही मार्जिन आपको रखना है, बाकी सारे कपड़े को कट कर दें इसी प्रकार से इधर से। अब दोस्तों सिलाई कैसे लगानी है, ये रखा है बिल्कुल सीधा, ठीक है, और इसको रखना है आपने इसके पास ऐसे, सीधी सिलाई आएगी बिल्कुल। देखिए इसको रखा है, निशान हमारा लग ही रहा है इसके ऊपर, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है। ये जो सिलाई आपको लगानी है केवल यहीं तक लगानी है। ये जो नीचे वाला आपको दिख रहा है ना कट, इस तक, इस कट तक ही आपको सीधी सिलाई लगानी है। और ऐसी इसी प्रकार से ये जो सिलाई आपको लगानी इस इधर लगानी है। ये ये देखिए ऊपर से बिल्कुल बराबर रखना है, ठीक है। और ये जो सिलाई आपको लगानी है यहाँ से लगानी है, सीधी सिलाई लगानी है। और सिलाई लगेगी कैसे, उसके लिए मैं आपको लेके चलता हूँ मशीन पर। तो दोस्तों इस पट्टी को आपने इस प्रकार से रखना है। ये देखिए बिल्कुल ऊपर से स्टार्ट करेंगे, ये, ये देखिए यहाँ से। और ये जो सिलाई आपको लगानी कहाँ तक है, ये देखिए ये जो कट लग रहा है नीचे, इस कट तक आपको सिलाई को लगाना है। ये देखिए बस यहीं पर लाके सिलाई को ख़त्म आपने कर लेना है और धागे आपको कट कर लेने हैं। ये धागे मैंने यहाँ से कट कर लिए हैं। अब इसी प्रकार से आपको दूसरी तरफ आना है। ये देखिए ऊपर से बिल्कुल बराबर रखेंगे, ये यहाँ से बिल्कुल बराबर, और जो सिलाई की स्टार्टिंग आपको करनी है वो आपको करनी है इस कट से। ये देखिए।
अब जो भी एक्स्ट्रा धागे हैं इनको सबको कट कर लेते हैं नीचे से ऊपर से। और इसके बाद दोस्तों आगे का जो प्रोसीजर समझाने के लिए मैं आपको लेकर चलता हूँ काउंटर पर। तो दोस्तों ये देखिए, ये सिलाई भी लग चुकी, ये भी लग चुकी। अब बहुत आसान काम है, कुछ भी मुश्किल नहीं है। ये देखिए, इस पट्टी को आपने इस प्रकार से अंदर की तरफ फोल्ड करना है। इसको ये देखिए मैंने फोल्ड कर लिया है, ठीक है। थोड़ा सा नाखून से प्रेस कर लेते हैं। इधर से भी इस पट्टी को आपने अंदर की तरफ फोल्ड करना है। ये देखिए पट्टी आपकी इस प्रकार से बाहर आएगी। ये जो पाइपिंग आपको गले वाली साइड हो जाएगी। अब दोस्तों जो मेन काम है वो है ये इस जगह पर, इस यहाँ पर आपको क्या करना है, ये देखिए ये जो दोनों पट्टियाँ आपको दिख रही हैं, इन दोनों पट्टियों को आपने नीचे की तरफ लेकर जाना है। ये देखिए इसको भी नीचे इस तरह से डालें, ठीक है। इस पट्टी को भी नीचे डाल दें। ये देखिए पट्टियों को नीचे की तरफ सरका लिया हमने। ये देखिए पट्टियों को नीचे सरकाने के बाद इसका जो लुक है कुछ आपको इस प्रकार से नज़र आएगा। ये देखें, ये इसका पूरा गला मैं खोल के दिखा देता हूँ आपको। अब ये जो मार्जिन है ना ये वाला, ठीक है, ये आपको नज़र आ रहा होगा। अब इस मार्जिन पे बस आपको एक सिलाई लगानी है और एक सिलाई लगाने के साथ ही हमारा जो गला है कंप्लीट हो जाएगा। ये देखिए थोड़ा सा बस नाखून से अच्छी तरह से प्रेस कर लेते हैं। अब ये जो जितना भी कपड़ा है सूट का, इस सारे कपड़े को आपने इस तरफ सरकाना है। ये देखिए अब ये जो कट लगाने का मतलब यही था, आप देख सकते हो ये जो मार्जिन है ना ये वाला, ये आपका इस प्रकार से आपको नज़र आ रहा होगा। बस इसके ऊपर आपको सीधी एक सिलाई लगानी है और सिलाई लगाने के बाद दोस्तों ये देखिए यहाँ पे बिल्कुल गुम तरीके से आपकी इस तरह से सिलाई नज़र आएगी आपको और गला कंप्लीट हो जाएगा। अब दोस्तों सिलाई कैसे लगानी है उसके लिए मैं आपको लेके चलूँगा मशीन पर। तो दोस्तों ये देखिए सिलाई लगाने का तरीका, सिलाई मैंने लगा ली है। सिलाई लगाने के बाद अब ये जो सूट का जो कपड़ा है ना ये वाला, इसको मैं आपको नीचे करके दिखा देता हूँ। और यहाँ पर थोड़ी सी नाखून से प्रेस करेंगे। ये देखिए थोड़ी वो जो हल्की फुल्की जो चुनटें आ रही है ना ये वाली, नाखून के प्रेस करने से ये आपके निकल जाएंगी। अब इसके बाद जो लास्ट काम है दोस्तों वो ये है कि जितना भी नीचे एक्स्ट्रा जो कपड़ा है पट्टी है, इसको आप इस प्रकार से कट कर लें। ये देखिए कट कर मैंने कर लिया है। जो भी धागे हैं धागे वागे सब इसके कट कर लें। और इसका गले का जो एक फाइनल लुक मैं आपको दिखाता हूँ, इस प्रकार से आप देख सकते हो गला हमारा बन चुका है। बस थोड़ी सी इसमें के अंदर जो कमी है वो रह गई है प्रेस की। प्रेस करने के बाद इसके अंदर जो है सारी कमियां पूरी हो जाएंगी। और आप देख सकते हो कितना सुंदर ये वी नेक जो गला है हमने बना लिया है। रही बात पाइपिंग की, पाइपिंग अगर आपको पतली लगानी हो तो पतली पाइपिंग लगा सकते हो, लेकिन इसमें मैंने जानबूझ के चौड़ी पाइपिंग लगाई है। तो दोस्तों ये थी मेरी आज की वीडियो। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो जिसमें मैंने आपको वी नेक डिज़ाइन बताया है, अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। चैनल पर पहली बार तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.